नमस्कार, आप देख रहे हैं SMP jharkhand news. हकीकत है तो दिखेगा। आइए बढ़ते हैं आज की खबर की तरफ।
खड़ा करो, खड़ा करो।
नहीं सर, मना किए थे हम लोग।
कल तुमको मना किए रे, कल छोड़ दिए थे तुमको, दो, दो जा रहा था तो।
अरे खाली हम ड्राइवर खलासी को पैसा दे के आ जाना है।
संजय सेठ को बदनाम मत कीजिए, आप लोग काहे बदनाम कर रहे हैं?
हम गली में रहते हैं सो बोल रहे हैं।
नहीं नहीं, उनका नाम ही मत लीजिए।
हम यही गली में रहते हैं सो हम बोल रहे हैं।
वो क्या बोल रहे हैं कि घूमिए आप।
अरे भैया आप लोग उल्टा समझ रहे हैं ना, हम खाली पैसा देने जा रहे हैं, आ रहे हैं बस।
उल्टा उल्टा बोलिए रहे हैं।
आपको हमने ये वीडियो और ऑडियो इसलिए पहले दिखाया कि आप लगातार देख रहे हैं कि लॉकडाउन है और सरकार प्रशासन के लोग लगातार आपसे ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप अपने घरों में रहें। यदि आप बाहर कोई कार्य से निकल भी रहे हैं, चाहे वो सब्जी लेने के लिए या राशन लेने के लिए या दवा दुकान पे, तो कम से कम सोशल डिस्टेंसिंग का आप ध्यान रखें। लेकिन यदि कोई काम ना हो तो आप सड़कों पे ना निकलें। लेकिन अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं जो ना ही सरकार की बातों को सुन रहे हैं और ना ही प्रशासन के लोगों को सुन रहे हैं। तो आखिर प्रशासन अब ऐसे लोगों पे कार्रवाई भी कर रही है। रांची पुलिस लगातार फाइन के रूप में हो, चाहे वो एफ I R हो या कुछ आगे आप विजुअल देखेंगे, अभी तो यहीं तक सीमित है। यदि आप नहीं समझे तो हम लगातार कहते आ रहे हैं कि प्रशासन के पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो कम से कम आप अपने आप पे सुधार लाएं। ये आपके लिए किया जा रहा है, आपके परिवार के लिए किया जा रहा है। प्रशासन आखिर ये शक्ति किस लिए बरत रही है, किस लिए समझा रही है? लेकिन आप हैं कि एक्सक्यूज देने में कहीं कठिनाई महसूस नहीं कर रहे हैं। दूसरी बात कि कोई मास्क लगा करके खास करके सड़कों पे नहीं निकल रहे हैं। हम हमने भी कितने लोगों को समझाने की कोशिश की, पुलिसकर्मी से तो वो उलझते ही हैं, मीडिया कर्मी से भी उलझने से वो परहेज नहीं कर रहे हैं। तो फिर आपका फिर यही उपाय है और हमको लगता है कोई ऑप्शन भी नहीं है कि धड़ल्ले से आपको पनिशमेंट अब ऑन the road दिया जाए तो शायद कोई ऐसे लोग सुधर पाएंगे, अन्यथा कोई भी समझने को तैयार नहीं है। वहीं आज झारखंड पुलिस एसोसिएशन के द्वारा ड्यूटी पर तैनात सभी पुलिसकर्मियों को मास्क, दस्ताने और कैप का भी वितरण किया गया है। एसोसिएशन के द्वारा किया गया। क्या आप लगातार देख रहे हैं कि महामारी किस तरह से, अब आपको पता है कि झारखंड में चार केस पॉजिटिव पाए गए हैं, उसको लेकर के प्रशासन सतर्क हो चुकी है कि लगातार लोगों से रूबरू होना है प्रशासन को भी, तो उनका भी ख्याल रखना जरूरी है। जो सड़कों पे ड्यूटी कर रहे हैं प्रशासन के लोग, उनको भी सेफ्टी बहुत जरूरी है उनके लिए भी। तो ये पुलिस एसोसिएशन के द्वारा आज सराहनीय कार्य किया गया है। इस पे झारखंड पुलिस एसोसिएशन के अध्यक्ष और महामंत्री ने क्या कहा, हम आइए सुनते हैं।
देखिए, ये अभियान करीब करीब हमको लगता है कि पूरे एक सप्ताह से पूरे झारखंड में हर एक कोने कोने जितने मेरे लोग फैले हुए हैं सभी को हम लोगों ने यहीं से निर्देश करके, अध्यक्ष सेक्रेटरी के निर्देश करके हम लोगों ने सब जगह बंटवाया है। और आज हम लोग का था कि कम से कम रांची में हम लोग देखें, रिव्यू करने, तो ये हमारी जो केंद्रीय टीम है पदाधिकारियों के सबके साथ हम लोग निकले हुए हैं। आइसोलेशन सेंटर खेल गाँव में भी गए थे, वहाँ भी देखे कि बहुत के हाथ में तो किसी ग्लव्स ही नहीं, मास्क कुछ लोगों के पास है, कुछ लोगों के पास नहीं है। बहुत लोग देखे कि रुमाल पहन के काम कर रहे हैं। हम आपके माध्यम से बताना चाहेंगे कि ये हमारे जो योद्धा इस युद्ध को जो लड़ रहे हैं, रोड सड़कों पर खड़ा होकर लड़ रहे हैं, जनता के बीच लड़ रहे हैं, और उनको सीधे हम योद्धा सिर्फ कहते हैं, उनको कोई सुरक्षा न दे। कहीं भी युद्ध के मैदान में अब जाते हैं और बिना अस्त्र शस्त्र के हम भेज देते हैं, तो कल किस भरोसे हम युद्ध को जीतेंगे। तो मेरा ये कहना है कम से कम जो भी उपकरण सुरक्षा के उपकरण है तो उसको दिया जाए। दस दिन पहले हम लोगों ने स्वास्थ्यकर्मियों की तरह हमारे जितने भी पुलिसकर्मी आज रोड पर तैयार होकर कोरोना वायरस से लड़ रहे हैं, लोगों की सुरक्षा में लगे हुए हैं, तो उनके लिए हमने पचास लाख रुपया बीमा की मांग हमने किया था और माननीय गृह सचिव महोदय को हमने पत्राचार किया था। तो हम चाहेंगे कि यथाशीघ्र उसके संबंध में कार्रवाई हो और लोग ये जो बीमा चूँकि जान से खेल रहे हैं और कुछ भी कभी भी हो सकता है, तो जो स्वास्थ्यकर्मी जैसे लगे हुए हैं वो, वो पात्र हैं, हमारे पुलिसकर्मी भी योग्य हैं कि लोग सड़कों पर खड़ा होकर जो काम कर रहे हैं। तो आज भी हमने माननीय मुख्यमंत्री को भी हमने पत्र लिखा है, अनुरोध पत्र लिखा है कि स्वास्थ्यकर्मियों की तरह हमारे पुलिसकर्मियों को भी पचास लाख रुपया जो बीमा की जी लाइफ इंश्योरेंस जो पचास लाख रुपया की है उसको यथाशीघ्र कराया जाए, उसकी जान सलाम सलामत हो, उसके भी परिवार है, उसके भी बच्चे हैं, तो कम से कम वो उसके बाल बच्चा ये समझे कि हमारे पेरेंट्स ड्यूटी कर रहे हैं तो सुरक्षित तो क्या आएंगे। तो इस सरकार और प्राधिकार को कम से कम ये ध्यान देना होगा कि जो आपके बच्चे की तरह है, जो हमारे पुलिसकर्मी है, जो एक योद्धा की तरह पूरे देश में काम कर रहे हैं, स्टेट के पूरे देश में, बट हम एक झारखंड सरकार से और प्राधिकार से मांग करेंगे कि सुरक्षा के जो भी उपकरण हो हम अपने स्तर से उपलब्ध करा रहे हैं, लेकिन आप चूंकि हमारे एक अभिभावक है, एक गार्जियन है, राज्य के मुखिया है, तो आपसे भी हमारा आग्रह होगा कि हमारे जितने पुलिसकर्मी तैनात हैं सभी लोगों को कम से कम ग्लव्स, सैनिटाइजर और मास्क जो है अपने स्तर से उनको दें।
ठीक, परिचय।
जोगेंद्र सिंह, प्रांतीय अध्यक्ष, झारखंड पुलिस एसोसिएशन।
एसोसिएशन ने पुलिस मुख्यालय को करीब एक सप्ताह पहले एक लेटर दिया था कि सभी थानों में जो ए ग्रेड, बी ग्रेड और सी ग्रेड के थानों में दस हज़ार, पंद्रह हज़ार और बीस हज़ार रुपये कंटीजेंसी फंड है, उस कंटीजेंसी फंड से पैसे निकालकर सभी थाना प्रभारी को यह निर्देश दिया जाए कि वो अपने सभी संबंधित पुलिसकर्मियों को बांटें। लेकिन आपके माध्यम से मैं यह कहना चाहता हूं कि अभी तक वो आदेश निर्गत नहीं हुआ है। इससे बहुत सारे पुलिसकर्मियों को ग्लव्स, मास्क और सैनिटाइजर नहीं उपलब्ध हो रहे हैं। तो आपके माध्यम से पुनः आग्रह करना चाहते हैं पुलिस मुख्यालय के प्रतिनिधियों से, माननीय डी जी पी महोदय से, कि हमारे पुलिस एसोसिएशन का जो मांग है उसको तुरंत मानते हुए आदेश निर्गत किया जाए कि सभी जिलों के एस पी जो हैं सभी थाने प्रभारी को यह निर्देश दें कि जो कंटीजेंसी फंड है उसके पैसे का उपयोग करते हुए संक्रमण से बचाव करें। महामंत्री अक्षय कुमार राम।
हाँ, आज हम लोग का पुलिस एसोसिएशन आया था, ग्लव्स, मास्क और ये कैप वितरित करके गए लोग। बहुत अच्छा लगा हम लोग को, इसके लिए हम लोग धन्यवाद देते हैं झारखंड पुलिस एसोसिएशन के। हाँ, हम लोग सभी से सख्ती से निपट रहे हैं। जो एसेंशियल सर्विस है, स्वास्थ्य वाले, जो जिनको राशन उसन खरीदने जाना है, सब्जी खरीदने जाना है, एसेंशियल को देख करके हम लोग उन लोग को छोड़ रहे हैं। जो अनावश्यक घूम रहे हैं उनको रोक रहे हैं और फाइन भी किया जा रहा है विदाउट हेलमेट, सीट।
तो अभी आपने सारी बातों को सुना कि जो हमारे लिए रात दिन सड़कों पे मेहनत कर रहे हैं तो उनकी भी सेफ्टी बहुत जरूरी है। पुलिस एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं, महामंत्री हैं, आज जो उन्होंने कार्य किया ये सराहनीय कदम है और ये होना भी जरूरी है क्योंकि आए दिन पुलिसकर्मियों को लगातार ऐसे लोगों से रूबरू होना पड़ता है। तो अभी सारी बातों को आपने सुना कि पुलिस को कैसे हम सुरक्षित भी रखें, इनका भी ख्याल रखें, कब क्या हो किसी ने नहीं जाना। तो मास्क, दस्ताना और बांटे गए सभी जवानों को और अधिकारियों को। अभी आप देख सकते हैं अब हम आज रातू क्षेत्र में भ्रमण करने के लिए निकल गए हैं। कुछ गांव का हमने आज निरीक्षण किया है। हमें लगता है कि शहर से कहीं अच्छा और सही तरीका गांव में लोग पालन कर रहे हैं लॉकडाउन का पालन। हमें तो आज जो दिखा सही में, जब मैंने मैं शहर से हट करके आज गांव में मैं जब गया तो देखा कि क्या स्थिति है। सही में सैल्यूट है इन बस्ती वालों को भी कि ये बातों को समझ रहे हैं और बेवजह अपने घरों से नहीं निकल रहे हैं, तो ये हमने पाया। लेकिन हम आ चुके हैं अब रातू चट्टी, जो मेन चौक है, ये रातू एरिया का बाजार है। यहाँ भी बहुत कम ही लोग दिखे हमें सड़कों पे। लेकिन हमने ये भी इंक्वायरी किया कि आखिर जो बस्ती शेड्यूल क्षेत्रों में जो लोग रहते हैं तो उनके लिए क्या व्यवस्था है प्रशासन के द्वारा। तो वहां भी हम आज थाने तक पहुंचे। जब हम थाना में पहुंचे तो हमें देख करके बहुत संतोषजनक महसूस हुआ। रातू थाना हम पहुंचे हुए हैं और यहाँ पे जो हमने देखा, चाहे वो समाज सेवियों के द्वारा हो या मुख्यमंत्री के द्वारा, जो वैसे लोग जो दिन में कमाते हैं और रात में खाते हैं उनके लिए क्या व्यवस्था है, तो वो आपके सामने है। आइए ग्रामीण ए एस पी के विजय शंकर ने क्या कहा हम पहले सुनते हैं।
तरफ से और प्रशासन की तरफ से काफ़ी मदद मिल रहा है यहाँ के लोगों की सेवा करने के लिए। और इसके अलावा जो समाज सेवी लोग हैं वो भी काफ़ी वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, जिसके हिसाब जिसके मदद से काफ़ी लोगों का सेवा मतलब हम कर पा रहे हैं। ख़ासतौर पे रातू क्षेत्र में सात आठ चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहूँगा। एक तो जो सी एम किचन है वो यहाँ पे अठारह पंचायत में खुला हुआ है, जिसके मदद से उस गांव के उस पंचायत के रहने वाले लोगों का खाना बनाने का इंतज़ाम किया जा रहा है। और बाकी एक दाल भात योजना शुरू हुआ है तीन जहाँ पे मतलब तीन सेंटर में, जिसके हेल्प से उधर भी खाना खिलाया जा रहा है। और हमारे यहाँ पे रातू में जो कम्युनिटी किचन चल रहा है वो मुझे लगता है काफ़ी सक्सेसफुल है, क्योंकि रोज़ करीब चार साढ़े चार क्विंटल का खाना बना के यहाँ पे खिला रहे हैं लोगों को खिचड़ी। बेसिक जो रिक्वायरमेंट्स है कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, इसका ख्याल रखा जा रहा है। तो रोज़ करीब इसमें साढ़े तीन से चार हज़ार लोग आके खाते हैं। और इसका फंडिंग प्रशासन की तरफ से भी है और बाकी जो वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन किया है उसकी मदद से किया जा रहा है। इसके अलावा ग्राम पंचायत लेवल पे ड्राई राशन का भी डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। और इसको छोड़ के बाकी एक चीज़ और भी है जो काफ़ी लोग परेशान होकर कॉल करते हैं थाने में कि यहाँ पे नए लोग आए हैं, इनको कोरोना हो गया हमें लगता है, कुछ लक्षण दिखाई दे रहा है, तो इनका आप तुरंत जांच करवाइए। तो जैसे ही कंप्लेंट आता है हमारे पास तो हम सी एच सी से एम्बुलेंस ले लेते हैं, लेके उनका प्रिलिमिनरी टेस्ट किया जाता है। अगर जैसे कोई सिम्टम्स पाया जाता है उन पे तो उनको आइसोलेट करने के लिए हमारे पास सौ बेड है डाइट ट्रेनिंग सेंटर में क्वारंटाइन करने के लिए, और सी एच सी में हमारे पास दस बेड है क्वारंटाइन के लिए, और शेल्टर होम है उषा मातू में जहाँ पे बीस बेड हैं, और एक गुरु गोविंद कॉलेज में भी है जहाँ पे सौ बेड का इंतज़ाम है। तो झारखंड की पब्लिक से भी काफ़ी मदद मिल रहा है और इस इस पॉइंट ऑफ टाइम में प्रशासन और पुलिस दोनों मिलके काफ़ी अच्छे पोजीशन में है अभी हैंडल करने के लिए। तो यहाँ पे लॉकडाउन को एनफोर्स करने के लिए खास करके पुलिस लाइन से भी फोर्स भेजा जा रहा है। अपना जो थाने का फोर्स है उनका भी एक पेट्रोलिंग ड्यूटी लगता है, गश्ती का एक अपना पी सी आर वैन है जो पेट्रोलिंग ड्यूटी लगता है, दूसरा एक हाईवे वैन है जिसका पेट्रोलिंग ड्यूटी लगता है, और थाने का माइक है जो पेट्रोलिंग ड्यूटी करता है। इसके अलावा स्टैटिक ड्यूटी भी लगता है काफ़ी, जो स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स हैं जहाँ पे भीड़ ज़्यादा इकट्ठा होने का संभावना है, तो वहाँ पे पुलिस प्रोएक्टिवली समझाती है पब्लिक को कि अगर कोई ज़रूरी काम से आते भी हैं तो दूरी बना के अपना काम करके जाएं, और रास्ते में जो भी गाड़ी जा रहे हैं उनसे पूछताछ किया जाता है, जो आवश्यक काम के लिए जा रहे हैं उनको मदद किया जाता है, और जो फालतू में लगता है कि ऐसे ही बाहर निकले हैं तो उनको समझा के वापस भेज दिया जाता है।
हाट बाजार में भी डिस्टेंसिंग मेंटेन।
हाँ, बाकी जो बाज़ार वगैरह लगता है उसमें भी हम पूरा कोशिश करते हैं, और काफ़ी आप दिन में जाएंगे तो दिख भी जाएगा, हर हर दुकान के बीच में कम से कम दो से चार चार मीटर का डिस्टेंसिंग है, और जो खरीदने आते हैं उनके लिए भी सर्कल बना दिया गया है, तो दो दो मीटर की दूरी में रह के अपना सामान खरीद के जाते हैं।
जो लॉकडाउन का पालन नहीं कर रहे हैं उनके लिए क्या प्रावधान कुछ है नियम कानून सर आपके तरफ से?
हाँ जी, जो पालन नहीं कर रहे हैं उनके खिलाफ एफ I R दर्ज किया जाता है और एक सौ अठासी में केस किया जाता है। तो अभी के लिए यही कर रहे हैं। बाकी यहाँ का पब्लिक काफ़ी कोऑपरेटिव है, समझ लेते हैं, तो जैसे समझा के ज़्यादातर भेज देते हैं और वो अपने लेवल से आगे समझाते भी हैं, तो बाहर कम लोग दिखते हैं मिलने को। लेकिन अगर कुछ लोग मिल भी जाते हैं तो उल्लंघन कर रहे हैं इस एक सौ चौवालीस का, तो तुरंत उन पर एक सौ अठासी की कार्रवाई की जाती है।
रूरल क्षेत्र में देखा जाता है कि थोड़ा सा कम पढ़े लिखे लोग होते हैं, अफवाहों पे ज़्यादा लोग ध्यान दे देते हैं, तो इसको लिए लेकर के क्या प्रशासन कोई तैयारी है एक्स्ट्रा है किया है?
हाँ जी, यहाँ पे काफ़ी शुरू में थोड़ा सा टेंशन था, तो हमने यहाँ पे जो मस्जिद हैं उनको मौलवी को बोल के ये बोला, अनाउंस करवाया था और जो मंदिर हैं पंडित लोग हैं उनको बोल के ये अनाउंस करवाया था कि कुछ भी अफवाह फैलाते हैं तो उसको लेके डरने का ज़रूरत नहीं है। अगर कुछ भी आपको शक होता हो तो तुरंत थाने में कांटेक्ट कीजिए, उसका जो फैक्ट है वो आपको बता दिया जाएगा। तो हमने थाने का नंबर काफ़ी पॉपुलराइज करा दिया है और जो फालतू के ऐसे खबर फैलाते हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है।
तो अभी आपने के विजय शंकर को सुना और थाना प्रभारी आप देख सकते हैं यहाँ बैठे हुए हैं। हमने सबसे बात किया इस मुद्दे को लेकर के कि क्या ग्रामीणों को जो भी शेड्यूल क्षेत्रों में रहते हैं उनके लिए क्या व्यवस्था है, तो उन्होंने दिखाया। और जो खाने की व्यवस्था है आप देख सकते हैं इस समय जो भी उस क्षेत्र के लोग हैं तो रातू थाने में पहुंचते हैं और उनको खाने का व्यवस्था, जैसा कि आपने ग्रामीण ए एस पी से सुना आपने। और आप देख सकते हैं इस समय सोशल डिस्टेंसिंग का यहाँ पे एक्चुअल मायने समझाया भी गया थाना में। और आप देख सकते हैं एक मीटर का दूरी, हर कोई जो आए हैं इस समय भोजन करने के लिए थाने में सभी बैठे हुए हैं और एक एक करके सब किसी को खाना मुहैया कराया जा रहा है। वैसे लोगों को जो जिनके पास कुछ नहीं है और वो असहाय महसूस कर रहे हैं तो उनके लिए सरकार सहायता पहुंचा रही है, चाहे वो प्रशासन के अधिकारी ही क्यों ना हो। लगातार हर थानों में ये व्यवस्था किया गया है, लेकिन हम सरकार का सरकार के बातों को समझे, प्रशासन के बातों को समझे, क्योंकि ये मेहनत, ये परिश्रम सरकार आपके लिए कर रही है। आप सुरक्षित रहें, सेफ रहें, कहीं भी जाएं, कहीं भी मार्केट में जाएं, कोई दुकानों पर जाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का जरूर ख्याल रखें और काम ना हो तो घरों से ना निकलें। लॉकडाउन का पालन करें प्लीज, तभी हम इस कोरोना वायरस से अपने कोरोना वायरस से अपने देश और राज्य को बचा पाएंगे। धन्यवाद।
अपना ख्याल रखें। लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक करना ना भूलें। बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। धन्यवाद। जय हिंद।